आज हम बनाएंगे बहुती स्वादेश्ट दमा अलू की सब्जी, ये खाने में बहुती ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, बहुती आसान तरीके से आज हम इसे बनाएंगे हेलो फ्रेंड्स वागत है आपका मेरे चैनल ट्रेडिशनल फ्लेवर में, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं दमालू की सबजी बनाने के लिए सबसे पहले हमने चोटे साइस के आलू ले हैं अगर आपके पास चोटे साइस के आलू नहीं है तो आप बड़े साइस के आलू को दो टुकड़ों में काट के ले सकते हैं यह हमने उबले हुए आलू लिये हैं, आलू को हमने उबाल कर छील लिया है, आलू को हमें ज्यादा उबर कुक नहीं करना है, एक सीटी आने तक हमें इने उबाल ला है, तो सबसे पहले हमने इसको फोक से छेट कर लेना है, इस तरीके से, जिससे कि जब हम इसे ग्रेवी में तो अंदर तक अच्छे से ग्रेवी और मसाला जाए इस तरीके से हम सभी आलियों को इस तरीके से फोक से चेट करेंगे अब इसके पाद हमने लिये हैं 4 मीडियम साइस के टमाटर इसमें हमने रफ्री चॉप कर लिया है और 8-10 काजु लिये हैं जिनको हमने भिगो कर रखा था अब हम एक मिक्सर जाग लेंगे इसमें हम डालेंगे कटे हुए टमाटर और सोकी हुए काजु डालेंगे दो हरी मिर्च डाल रही हुए इसमें और एक छोटा टुकड़ा हम इसमें डालेंगे अद्रक का और सभी को हम अच्छे से पीस लेंगे काजु और टमाटर को हमने पीस के त्यार कर लिया है अब हमने लिया है एक पैन इसमें हम ऑईल करम करेंगे तो 4-5 बड़े चमच में इसमें ऑईल ले रही हुँ पैल को हम अच्छे से गरम कर लेंगे और जो बले हुए आलू थे हम उनको फ्राइ करेंगे आलू को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइ करना है गैस का flame हमें लो रखना है लो flame पर हमिने fry करेंगे यह देखिए यहीखिए हल्का हल्का golden color आ गया है इनने fry होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है और देखे अची से fry हो कए हैं अब आम इने चीरा, थोड़ी सी हम इसमें डाल रहे हैं हींग, तो हींग आप जरू डालेगा क्योंकि इससे बहुत ही बढ़िया तेज़ आता है सब्जी में, थोड़ी से मैं ले रहे हूं खड़े मसाले, इसमें मैंने ली है, दो इलाइची, जिनको मैंने थोड़ा-थोड़ा खोल दिया इससे इसका कच्चापन निकल जाए, मैं इस सब्जी बिना प्याज लेसन के बना रही हूं, अगर आप प्याज लेसन खाना पसंद करते हैं, तो प्याज को अच्छे से पीस कर, इसमें भून लीजे, उसके बाद आप टमाटर का और काजू का पेस्ट डाल के भून लीजे तो एक चमच में इसमें डाल रही हूं, लाल मिर्च पाउडर, तो एक कस्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, जिससे कलर बहुत अच्छा आता है, एक छोड़ा चमच, धनिया पाउडर, स्वाधन सा नमक डालेंगी, और सभी को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगी, अब हम इसे थो दही डाल कर हमें लगाता, चलाती हूँ से मिक्स करना है, थोड़ी से हम इसमें डालेंगी, कसूरी मैथी, और इसको हाथ से क्रेश करके डालेंगी, इस तरीके से, इसे बहुती बड़ी अटेश्ट आता है सबची में, और अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगी, यह देखे क्रेवी अच्छे से हमने पका ली है, दही डाल कर, आप देख सकते हैं, कितने अच्छे से पग गई है, अब इसमें हम डालेंगी पानी, तो पानी इसमें हमें थोड़ा ठीक सही डालना है, इसमें मैंने 2 कप के करीब पानी डाला है, क्योंकि अभी हमें इसे 10-15 मिनिट पक सबजी बनके तयार है, आप देख सकते हैं, सबजी कितने गाड़ी हो गई है, और कितने अच्छा कलर आया है इस पे, थोड़ा सबाली कटा हुआ हराथनी रालेंगी उपर से, बहुत ही स्वादेश्टी ये दमाली कुई सबजी बनके तयार हुई है, आप इसे पोड़ी, रोटी, राइस, किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही जादा टेश्टी लगती है, सबजी, आप भी एक वाद जरू ट्राइ कीजे, कमेंट में जरू बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी, चैनल पर नई हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजी, इससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक लिए थेंक यू, और बाबाई